27 the domain of the definition less than equal to अच्छा वो ग्रेटेस्ट इंटीजर x है। उसको देखिए तो एफ़ एक्स बराबर बताइए कितना दिया हुआ है। ये दिया हुआ है x square minus greatest integer x का होल स्क्वायर। यदि इसकी बात करूँ तो ये क्या होना चाहिए? इसमें तो सिर्फ़ रूट है, रूट की वैल्यू क्या आनी चाहिए भाई? ऑलवेज पॉजिटिव, मतलब x square minus greatest integer x should be greater equal to zero. इस पे जरा गौर करूँ तो x में कोई भी पॉजिटिव इंटीजर, अच्छा ज़ीरो इसको सेटिस्फाई कर रहा है क्या? ज़ीरो सेटिस्फाई कर रहा है। मैं इसमें कोई भी पॉजिटिव इंटीजर लूँ, मान लीजिए एक एग्जांपल लेके बच्चों को समझा सकते हैं 2.3, तो ये 2.3 का होल स्क्वायर होगा, वो उससे हमेशा कम होगा, वो उससे हमेशा क्या होगा? कम होगा। तो इसको हम लोग कह सकते हैं कि x यदि सब कोई भी चीज x belongs to R positive लेते हैं तो ये always greater equal to zero होगा, तय बात है, सही। अच्छा, इसको और एक तरीके से सोच सकते हैं, इसको a square minus b square लगा दीजिए, x plus greatest integer x into x minus greatest integer. यदि x पॉजिटिव की बात करूँ, इसकी बात करूँ x पॉजिटिव की, तो ये वैल्यू तो ऑलवेज पॉजिटिव होने वाली है, और मैं क्योंकि x पॉजिटिव की बात कर रहा हूँ तो ये तो फ्रैक्शन है ना, बताइए इसको यदि सिंप्लीफाई करूँ तो x प्लस फ्रैक्शन x, ये क्या है fraction x greater than equal to zero, तो ये तो ऑलवेज ट्रू है। जब जब इंटीजर होगा वो तो आंसर होगा ही, जब जब इंटीजर होगा वो तो आंसर होगा ही, क्योंकि उस पर फ्रैक्शन x ज़ीरो होगा। लेकिन x पॉजिटिव की बात करूँ तो ये क्या होगा? Always positive, x greater than zero के लिए ट्रू है, और x निगेटिव इंटीजर के लिए भी ट्रू है, क्योंकि इंटीजर पे ये भले हो निगेटिव आए, ये क्या दे देगा? ज़ीरो वैल्यू दे देगा, सही बात है। लेकिन यदि x लेस देन ज़ीरो की बात करूँ, नॉट इंटीजर, नॉट इंटीजर, उसमें इसकी वैल्यू छोटी हो जाएगी और इसकी वैल्यू बड़ी हो जाएगी। जैसे मान लीजिए माइनस टू पॉइंट थ्री लूँ तो ये माइनस थ्री हो जाएगा, ये माइनस फोर हो जाएगा, तो ये निगेटिव हो जाएगा, मतलब ये नहीं हो सकता। मतलब ज़ीरो से इंफिनिटी कुछ भी लीजिए, ज़ीरो भी ले लीजिए, और पॉजिटिव का सिर्फ और सिर्फ निगेटिव का इंटीजर ले सकते हैं, which is the required answer.